Hello everyone, सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel exam job hub में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं indian coast guard के बारे में, यानी कि indian coast guard की तरफ से Navik GD और नाविक जो डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच और Yantrik के जो फार्म भरे गए थे उसके जहाँ पे जो admit card है आउट हो चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक भी अपना admit card download नहीं किया या फिर कैसे करना है, अगर आपको आपका पासवर्ड नहीं पता है तो आप कैसे फॉरगेट करेंगे अपने पासवर्ड को, और आपको एग्ज़ाम वेन्यू में क्या-क्या लेकर जाना है, वो सब चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे admit card download करके ही बता देता हूँ कि आप अपना admit card कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो डाउनलोड एग्ज़ाम जो डे है या फिर एग्ज़ाम का जो लिंक है उसके ऊपर आपको जहाँ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आ चुका है indian coast guard जो इसकी भर्ती थी एक ऑफ दो हज़ार चौबीस की जो भर्ती है। तो इसमें सबसे पहले आपने जब रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आपने एक ईमेल भरी होगी, वही ईमेल आपका जहाँ पे लगने वाला है, वही आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड जहाँ पे आपने जहाँ पे लगाना है। तो आपने जहाँ पे ईमेल और पासवर्ड को भर देना है। तो अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है कि हमने पासवर्ड लास्ट टाइम क्या रखा था, तो आपका बार-बार जहाँ पे एरर शो कर रहा है, तो आपको सिंपली जहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो अपना पासवर्ड आपने जहाँ पे फॉरगेट कर लेना है। तो फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर आपको क्लिक करना है और जहाँ पे एक नया पेज आ जाएगा, इस पे आपने जहाँ पे ईमेल आईडी वही भरनी है जो आपने फार्म भरते वक्त दी थी। तो जहाँ पे आपको ईमेल आईडी भर देनी है। फिर आपने जहाँ पे सिर्फ एक के ऊपर जहाँ पे जो टिक करना है, एसएमएस आपने जो फ़ोन के ऊपर लेना है या फिर ईमेल के ऊपर लेना है, वो आपने जहाँ पे देख सकते हो अपने हिसाब से। और जब आपका ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी को जहाँ पे भर देना है और आपका जहाँ पे नीचे कैप्चा होगा, कैप्चा को भर देना है। तो आपके ईमेल पे या फिर फ़ोन पे एक नया पासवर्ड चला जाएगा, उसी पासवर्ड को आपने भरना है। और जहाँ पे फिर रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो उसको आपने रीसेट करके नया पासवर्ड रख लेना है और फिर लॉगिन कर लेना है। तो यही सिंपल सा जो इसका सोल्यूशन है। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता तो आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट कर लीजिएगा। तो उसके बाद जहाँ पे हम सिंपली अपने admit card को डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों जहाँ पे हमने आईडी और पासवर्ड को जहाँ पे भर दिया है और लॉगिन के ऊपर जहाँ पे क्लिक कर दिया है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद सीधा हमारा जो लॉगिन हो जाएगा और आपको जहाँ पे आपका admit card का सिर्फ डेट शो होगा और आप अपना admit card है वो थोड़े दिन बाद जहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे।
तो दोस्तों जैसे कि आप जहाँ पे देख रहे हैं, जो आपका जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया होगा, जैसे कि Navik GD के लिए जहाँ पे अप्लाई किया गया है कैंडिडेट की तरफ से, और जहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं, एग्ज़ाम डेट देख सकते हैं, एग्ज़ाम डेट कौन सी है, दो दिसंबर को एग्ज़ाम होने वाला है, एग्ज़ाम सिटी और स्टेट कौन सी है, तो आपकी एग्ज़ाम सिटी जो चंडीगढ़ पड़ी है। तो आपको सिर्फ आज इतना ही पता चलेगा कि आपका एग्ज़ाम कौन सी डेट को है और एग्ज़ाम सिटी वेन्यू कौन सा होने वाला है। तो अभी देख सकते हैं नीचे जहाँ पे नोट एक दिया गया है, provisional e admit card will be available download on twenty ninth जो नवंबर को आप अपना admit card को डाउनलोड कर पाएंगे, यानी कि उनतीस नवंबर से आप अपना admit card download कर पाएंगे। आज सिर्फ अपना आप वेन्यू चेक कर सकते हैं और एग्ज़ाम डेट को चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपने एग्ज़ाम वाले दिन क्या-क्या साथ में लेकर जाना है वो सभी चीज़ें आपको जहाँ पे बताने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो जहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपने जो अपना फार्म भरा है उसका सबसे पहले आपने admit card जो डाउनलोड कर लेना है। admit card download करने के बाद आपने जहाँ पे इसका जो कलर जो admit card है उसको डाउनलोड करना है, ब्लैक एंड वाइट जहाँ पे नहीं चलने वाला है। तो जहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपने अपना जो मूल आईडी कार्ड है, यानी कि जो भी आपने फार्म भरते वक्त आईडी लगाई होगी, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, पैन कार्ड हो गया, वो ही आपने एग्ज़ाम वाले दिन लेकर जाना है। तो वो जहाँ पे चेक कर सकते हैं। इन सब की आपने क्या क्या करना है, इन सब की आपने एक एक फ़ोटो कॉपी और ओरिजिनल आपके पास जो रखना ज़रूरी है। तो उसके बाद आपने जहाँ पे कलर्ड जो आपने अपना admit card है वो लेकर जाना है, ब्लैक एंड वाइट जहाँ पे जो देख सकते हैं कि जहाँ उसको जहाँ पे साफ मना कर दिया गया है कि ब्लैक एंड वाइट आप जहाँ पे admit card नहीं लेकर आना है। उसके बाद दो पासपोर्ट आकार की रंगीन फ़ोटो, आपने जो आपकी रंगीन फ़ोटो है पासपोर्ट साइज़ की कैसी लेकर जानी है, आप सिंपल भी लेकर जा सकते हैं, बट आपने सिंपल के साथ साथ जो आपने फार्म भरते वक्त आपने जो फ़ोटो खिंचवाई होती है जिसमें आपने स्लेट को पकड़ा होता है और उसके बीच में आपने अपना नाम और डेट लिखी होती है, जो फ़ोटो डेट लिखी होती है, उस फ़ोटो को लेकर जाना ज़रूरी है। ये जहाँ पे आपने साफ साफ पढ़ सकते हैं कि आपने कौन सी फ़ोटो लेकर जाना है, जो आपने फ़ोटो फार्म भरते वक्त जो आपने स्लेट वाली फ़ोटो है उसी को साथ में लेकर जाना है, दूसरी फ़ोटो भी आप साथ में लेकर जा सकते हैं। इसके साथ साथ जहाँ पे उम्मीदवारों को परीक्षा देने की अनुमति नहीं दी जाएगी यदि वे रंगीन की बजाय जो ई प्रवेश पत्र है ब्लैक एंड वाइट लेकर आएंगे। तो ये जहाँ पे चेक कर सकते हैं। अनुसूचित जाति यानी कि अपना S C S T O B C certificate original लेकर आना है, उसकी जो दो दो फोटो कॉपी लेकर आना है और रेजिडेंस सर्टिफिकेट लेकर आना है। आपने जो जहाँ पे देख सकते हैं एस सी सी सर्टिफिकेट जो दो आपने फ़ोटो कॉपी लेकर जानी है।
ट्रेन या बस की टिकट, जो आपको पता है कि जो कैंडिडेट एस सी से बिलोंग करते हैं उनको जहाँ पे आने जाने का जो किराया भत्ता होता है उसको भी आप जहाँ पे ले सकते हैं इनकी तरफ से, वो आप जहाँ पे चेक कर सकते हैं। और जो नेफ्ट पेमेंट का जो जहाँ पे चेक होता है वो भी आपको साथ में लेकर जाना है। टी ए फॉर्म यानी कि ट्रैवल अलाउंस जो फॉर्म है वो भी आपको लेकर जाना है। ट्रैवल अलाउंस फॉर्म कहाँ से मिलेगा वो भी आपको जहाँ पे बताऊँगा मैं। उसके बाद वह जहाँ पे देख सकते हैं कि परीक्षा केंद्र में पहचान पत्र लाना अनिवार्य है, तो किसी अन्य पहचान पत्र विचार नहीं किया जाएगा। जो आपने फार्म भरते वक्त जो पहचान पत्र लाया होगा वो ही जहाँ पे आपका चलने वाला है। और परीक्षा हॉल में आपको क्या-क्या नहीं लेकर जाना है वो जहाँ पे देख सकते हो कि इसमें आपने मोजे मोजे और जूते यानी कि आपकी जुराबे और जूते एग्ज़ाम हॉल के अंदर नहीं जाने वाली हैं। तो आपके जो उसके बाद पूरी बाजू या लंबी बाजू वाले कपड़े वो भी जहाँ पे नहीं चलने वाले, बड़े बटन वाले कपड़े वो भी जहाँ पे नहीं चलने वाले, आभूषण कान की बाली, कलाई की पट्टी ये वगैरह नहीं चलने वाले हैं। मोबाइल फ़ोन, पेन ड्राइव ये तो पहले ही आपको पता होता है कि ये सब कुछ एग्ज़ाम वाले जो एग्ज़ाम सेंटर के बीच नहीं चलने दिया जाता। उसके बाद कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस जहाँ फिर कोई ज्वलनशील वस्तु जहाँ हथियार या खाने योग्य वस्तु, कैलकुलेटर वगैरह नहीं लेकर जाना है। तो मेन चीज़ें यही हैं कि आपने अपने जो डॉक्यूमेंट है वो लेकर जाने हैं और फोटोकॉपी आईडी प्रूफ और अपना जो admit card है उसको साथ में लेकर जाना है। तो ट्रैवल अलाउंस सर्टिफिकेट है वो भी आपने लेकर जाना है, एस सी एस टी जो कैंडिडेट हैं। उसके साथ साथ आपने जो ईमेल आईडी है, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, उसको भी आपने याद रखना है, वो जहाँ पे साफ साफ लिखा है। तो दोस्तों ये था कि आपने कैसे admit card को डाउनलोड करना है। अभी टी ए फॉर्म यानी कि ट्रैवल अलाउंस फॉर्म कैसे आपने डाउनलोड करना है कि ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर यानी कि जो पेज आपने जहाँ पे admit card download करना है उसी पेज के पीछे आपके बैक करना है और एक जहाँ पे ऐसा पेज आपको दिखाई देगा जो मैं आपको फ़ोन से बता रहा हूँ। अगर आप पीसी से देख रहे होगे तो आपको जहाँ पे सिंपली इजीली जहाँ पे आपको जो जहाँ से आपने डाउनलोड करना है वो पेज आपको मिल जाएगा। तो जहाँ पे आपने जो थ्री डॉट है जिस साइड वाली राइट साइड, तो इस पर आपने क्लिक करना है जो जहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो जहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो उसके बाद जहाँ पे आपको जो ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड का, डाउनलोड के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जहाँ पे देख सकते हैं document required during various stage of examination, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जहाँ पे देख सकते हैं जो आपका फर्स्ट स्टेज है उसके ऊपर आपको जहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जितने भी फर्स्ट स्टेज के लिए जो डॉक्यूमेंट है रिक्वायर हैं वो जहाँ पे आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आपको एस सी कैंडिडेट के लिए जो जहाँ पे ट्रैवल अलाउंस जो सर्टिफिकेट है वो आपको जहाँ पे मिल जाएगा। तो इसको आपने जहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड होने के बाद आपको ऐसा दिखाई देगा। तो इस सर्टिफिकेट को आप जहाँ पे दो इसकी फ़ोटोकॉपी लेकर जाना होगा, यानी कि एक पेज की दो फ़ोटोकॉपी आपको लेकर जाना होगा, क्योंकि जहाँ पे ये दो पेज हैं तो आपके पास टोटल चार पेज होने चाहिए इसके।
तो वहाँ पे जाके आपने जो ओरिजिनल अपनी ट्रेन की टिकट है टिकट है या फिर बस की टिकट है वो दिखाना है और उसके बाद आपको जहाँ पे जो अमाउंट है वो भर देनी है। ये सब कुछ आपको वहीं पे भरना है और आपके जो जितना भी किराया लगा होगा वो आपको जहाँ पे वापस मिल जाएगा एस सी कैंडिडेट को। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।